जय हिंद दोस्तों, सिद्धार्थ भैया की इस वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। बनारस बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का आईआईटी campus में छात्रों का एक जमावड़ा इकट्ठा हो गया है। सब लोग प्लेकार्ड लेकर खड़े हो गए हैं, ये पूछ रहे हैं भारत सरकार से, आर we safe? क्या हम सुरक्षित हैं? क्या आप सुरक्षित हैं? क्या इस देश की महिलाएं सुरक्षित हैं? क्या आपकी बेटी सुरक्षित है? क्या आपकी बहन सुरक्षित है? कैसे पढ़ें हम आईआईटी के इस campus में जब हमारी ही एक छात्रा के साथ, एक मित्र के साथ ऐसा घिनौना बर्ताव हुआ? दोस्तों, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के आईआईटी campus में ये जो हुआ वो अपने आप में दिल दहला देने वाला था। लेकिन क्या ये पहली दफा था? बीएचयू के इतिहास में एक और अध्याय जुड़ चुका है। वो अध्याय है महिलाओं का यौन शोषण, सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन ऑफ वुमेन और सेक्सुअल मोलेस्टेशन, ईव टीजिंग जैसा मामला। हम इस मामले में पूरी डिटेल में आपको बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले तो मैं उस जगह के बारे में बताना चाहता हूं जहां से मैं खुद आता हूं, वो है बनारस की पावन नगरी। मेरा शहर, मेरा जो घर है, शहर है, वो बनारस से अस्सी किलोमीटर दूर गाजीपुर नाम का शहर है। मैं गाजीपुर से आता हूं, बनारस से भली भांति परिचित हूं। ये शिवनगरी, गंगा मां की नगरी, जहां पर माया मोक्ष लोगों को मिलता है, जहां पर एक ऐसी विद्या हम प्राप्त करते हैं। कहा यह जाता है कि यह पूरे विश्व की सबसे ओल्डेस्ट सिटी है। वाराणसी में बहुत सारे फॉरेन टूरिस्ट भी आते हैं, बहुत सारा कल्चरली डाइवर्स है। बनारस के आसपास के शहर अभी भी डेवलप होने बाकी हैं, लेकिन बनारस एक ऐसा शहर है जो कि स्मार्ट सिटी के रूप में देखा गया है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जो हैं वो बनारस में ही उनका निर्वाचन क्षेत्र है, यानी कि लोकसभा से यहीं से वो लड़ते हैं अपना चुनाव, पिछले दो बार से लड़के जीत रहे हैं। लेकिन हम बात कर रहे हैं बीएचयू की, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। इसी यूनिवर्सिटी में आईआईटी campus है। इस इमेज को अगर आप देख रहे हैं, इसी यूनिवर्सिटी में आईआईटी campus है जहां पर मैक्सिमम जनता पढ़ती है। कहा यह जाता है कि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में ओवरऑल लगभग बारह हजार से भी ज्यादा जनता पढ़ती है। अगर हम आईआईटी की बात करें तो इसमें आईआईटी ये अपने आप में सबसे प्रतिष्ठित पुरानी संस्था है और आईआईटी में लगभग जो कि कोविड है, मेल फीमेल दोनों आते हैं, छात्र छात्राएं, और लगभग सोलह हॉस्टल हैं, चार महिलाओं के हैं और बारह जो है वो लड़कों के हॉस्टल हैं। हॉस्टल्स के नाम जो हैं वो बड़े ही अद्भुत हैं, किसी फेमस पर्सनालिटी, किसी लीडर के ऊपर। किसने बनाया था बीएचयू को? पंडित मदन मोहन मालवीय जी। कहा यह जाता है बड़े मुश्किल से, मशक्कत से इस पूरे के पूरे जमीन को, इस बाग को पंडित मदन मोहन मालवीय ने अपने सीने से लगा के रखा और बाद में जाके जब आजाद हुआ भारत तो यहां पर बहुत सारी चीजें डेवलप की गई थी। लेकिन उन्नीस सौ उन्नीस में यहां पर बेनकॉन बनारस इंजीनियरिंग कॉलेज के नाम से जाना जाता था। बनारस इंजीनियरिंग कॉलेज के नाम से ये जाना जाता था। लेकिन जैसे भारत आजाद हुआ उसके बाद आईआईटी जैसे स्थापित हुए तो कई सारी ऐसी टेक्नोलॉजिकल और इंजीनियरिंग जैसी सर्विसेज जो हैं, पढ़ाई जो है वो यहाँ पर स्टैब्लिश हो गई। मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में ये इतना बड़ा campus है, बहुत कई एकड़ में फैला हुआ है। इसके अंदर आता है आईआईटी। अगर आप कभी गए नहीं होंगे बीएचयू, कभी जाने नहीं होंगे, तो मैं आपको बता देता हूं कि ये हमारा एंट्री द्वार है। एंट्री द्वार के अंदर ही कई सारे, एक तो आईआईटी भी है अंदर, और भी हॉस्पिटल है बीएचयू का, अपना campus है, कई सारे और डिपार्टमेंट्स हैं। तो बीएचयू अपने आप में बहुत ही विशालकाय है और उसमें एक छोटा सा विंग आता है आईआईटी का। ठीक है, अब मुद्दा आपको धीरे धीरे समझ में आने लगेगा। हम इधर के बजाय इधर बढ़ते हैं क्योंकि सिविल सर्विसेज के एग्जाम में ना मुझे पता है आपको मेंटोरशिप की जरूरत है। बीएचयू में भी लोग ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन करते करते IAS पीसीएस की तैयारी बिल्कुल करते हैं, है ना। आपको भी अगर आप कॉलेज में हो, फुल टाइम हो, जॉब के साथ साथ तैयारी कर रहे हो, तो आप आइए और सिविल सर्विसेज की तैयारी में साथ दीजिए, क्योंकि मुझे पता है मेंटोरशिप के बिना बड़ा ही मुश्किल होगा। जैसे मेंटोरशिप को अगर हम बात करें तो फिर चंद्रगुप्त मौर्य, अगर हम बात करें कृष्ण की, बात करें प्लेटो की, बात करें अगर कर्ण की, सबको मेंटरशिप की जरूरत है। आपको भी जरूरत है। अगर आप मैरिड हैं तब भी आप आइए, इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। साथ ही कमेंट सेक्शन में गूगल फॉर्म उसको फिल करिए, टेलीग्राम पे मुझे हाई करिए। उसके बाद हम चलते हैं अपने इस सेशन पे। हर हर महादेव की नगरी, नमः पार्वती पतये, हर हर महादेव। ये बनारस की नगरी है। आप जाएंगे वहां पे अलग ही एक रिलीजियस फीलिंग आती है, एक पैशन ड्राइव होता है। बहुत सारे लोगों का विश्वास, मान्यता, आस्था लगी रहती है यहाँ पे। लेकिन बाबा की नगरी में कुछ इस तरीके के कांड हुए हैं। अब ये कांड क्या है मैं आपको डिटेल में बताता हूं। हुआ यूं था, सोमवार, जी हां यही सोमवार, सोमवार की रात को बीएचयू में आईआईटी campus है, उसमें से एक छात्र और छात्रा निकलकर वापस आ रहे थे, मतलब जा रहे थे एक मंदिर की तरफ और टहल रहे थे। यह वक्त था लगभग साढ़े बारह एक बजे का वक्त था। टहलते टहलते आ, किसी ऐसे स्पॉट पर वो पहुंचे और जैसे एक नॉर्मल स्पॉट पे अपना टहलते कैसे टहलते हैं campus के अंदर, ठीक है। पीछे से बुलेट धारी तीन लोग बुलेट पे बैठ के तीन आते हैं और एक कहा जाता है उसमें से एक मोटा सा था, दो पतले से थे, आते हैं। लड़का लड़की को दोनों को अलग करते हैं। लड़के का मुंह दबा के उधर पीछे और उसको जोर से पकड़ लिया जाता था कि वो चिल्लाए ना, और दबा लिया जाता है। जो लड़की रहती है उसको साइड में ले गया जाता है, बारी बारी किस किया जाता है, उसके पूरे कपड़े उतारे जाते हैं और आप सोच भी नहीं सकते उसके बाद क्या होता है। पूरी वीडियो बनाई जाती है, फोटो खींचा जाता है ताकि फ्यूचर में उसको ब्लैकमेल किया जाए।
ये इतनी गंदी घिनौनी वारदात, गंदी घिनौनी साजिश महादेव की नगरी में हुई है। महादेव जरूर बख्शेंगे तो नहीं किसी को, है ना, और खास तौर की इनको जो अपराध किए हैं। अब हुआ यूं कि लड़की सहमी, लड़की डरी और एक, एक औरत का लाज और इज्जत उसका गहना होता है और जब वो उतर जाता है तो वो अपने आप में शामिल खड़ी नहीं हो पाती है, नजरें नहीं मिला पाती है अपने से, तो खुद से क्या, सामने वालों से क्या नजर मिलाएगी। वो लड़की वापस जाती है, प्रोफेसर का आवाज देखती है, वहां रहती है, पंद्रह मिनट बीस मिनट खड़ी रहती है, फिर भी वो चाहती है कि बोलना, लेकिन वो बोल नहीं पाती है। आज भी किसी भी मीडिया पर्सन को उसने इंटरव्यू नहीं दिया, लेकिन जो साथ में उसके साथ लड़का गया था, लड़के ने अपना कर्तव्य पूरा किया, लोगों के साथ साझा किया इंफॉर्मेशन, एफआईआर फाइल करवाई। जैसे एफआईआर फाइल हुई, इस बार जो है बीएचयू चुप नहीं रहने वाला था, आईआईटी campus चुप नहीं रहने वाला था, क्योंकि ये पहला ऐसा वारदात नहीं था। छात्रों को एक मौका भी मिल गया था कि अपनी बातें मनवाने का, क्योंकि बार बार पुरजोर तरीके से छात्र अपनी डिमांड करते आ रहे थे, सिक्योरिटी बढ़ाइए, महिलाओं के प्रति जितनी भी आपके साथ सिक्योरिटी हो सकती है उसको बढ़ाइए, लेकिन लोग ध्यान नहीं देते थे, चाहे वो बीएचयू का प्रैक्टोर्स ऑफिस यानी कि आईआईटी एडमिनिस्ट्रेशन, बीएचयू एडमिनिस्ट्रेशन हो या फिर पुलिस हो वहां की। ये लोग पुलिस थाने में कंप्लेन करते हैं, लंका पुलिस थाने में, और एसीपी बेलूपुर जो हैं वो ये कहते हैं कि हमारा जो एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से हमें कोई न्यूज नहीं आई, जब बच्चे एफआईआर लिखवाने आए तब हमें इस बात की जानकारी मिली। दोस्तों अगर मैं आपसे पूछूं तो कुछ रूढ़िवादी लोग ये भी कहेंगे लड़की है बाहर क्यों टहल रही थी, अरे एक बजे कोई बाहर टहलता है क्या, लड़के के साथ टहल रही थी, अरे क्या। अगर हम इन चीजों की बात में लगे रहें तो ये एंडलेस कॉन्वर्सेशन है, ये कभी खत्म नहीं होगी। इसके बजाय अगर आप ये कहते हैं कि लड़की अगर एक बजे, दो बजे, तीन बजे बाहर टहले भी, अकेले भी टहले, तो उसके लिए उस हिसाब से प्रशासन व्यवस्था करे कि कोई भी सेक्सुअल वायलेंस या फिर ईव टीजिंग, मोलेस्टेशन जैसी बातें ना हो। अब आप ये सोच सकते हैं निर्भया कांड जो हुआ वो एक लड़के के साथ थी अपनी, फिर भी इतना बड़ा कांड हो गया। ये जो कांड हुआ है, ये जो वारदात हुआ है, ये वारदात एक लड़के के साथ थी वो, फिर भी ये वारदात हो गया। तो क्या लड़कियां अकेले निकल रही हैं? नहीं, लड़कों के साथ निकल रही हैं, लेकिन हमला करने, जो गुनाह करना है, जिसके मन में ये वहशीपना है, उसके सामने कोई दिख ही नहीं रहा है, चाहे एक लड़के हैं, दस लड़के हैं, उसको तो करना है जो उसको करना है। अब मामला तूल पकड़ा इस पूरे के पूरे मुद्दे का, और मुद्दा पहुंच गया है काफी पुरजोर तरीके से पूरे के पूरे स्टूडेंट यूनियन के या फिर सेक्सुअल वायलेंस इनकी जो एक कमेटी होती है हैरासमेंट की, वो पहुंच चुकी है। सब लोग प्लेकार्ड लेके यही बोल रहे हैं, डायरेक्टर क्यों साइलेंट है, क्या हम सेफ हैं, क्या आप सेफ हैं। दोस्तों बनारस ना उस एरिया में आता है जो कि यूपी का पूर्वांचल एरिया है। अभी भी बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो कि ऑर्थोडॉक्सिटी है, कल्चरल थोड़ा सा बहुत ज्यादा सेंसिटिव है, बैकवर्ड एरिया काफी ज्यादा है। बनारस के आसपास का जो गांव है वो काफी ज्यादा, वहां पे अवेयरनेस की जरूरत है।
बच्चे कश्मीर से कन्याकुमारी, इधर गुजरात से बंगाल, हर तरफ से वहां बच्चे आते हैं पढ़ाई करने। मैंने कहा ना लगभग बारह हजार की स्ट्रेंथ है, हजारों बच्चे हैं अलग अलग एथनिसिटी के। ये इंस्टीट्यूशन की जिम्मेदारी है कि उनकी देखभाल करिए, ये इंस्टीट्यूशन की जिम्मेदारी है कि उनको वहां पे सेफ्टी बढ़ाएं। इनकी बच्चों की डिमांड ये है कि वहां पे विशाखा गाइडलाइंस ले आया जाए। विशाखा गाइडलाइंस वही जो कि 1997 में सुप्रीम कोर्ट ने जिक्र किया था जिसका, लेकिन 2013 में उसको फाइनली फिर से अप्रूव करके रीअटेम्प्ट और लागू करवाया। विशाखा गाइडलाइंस की सेक्सुअल हैरेसमेंट के अगेंस्ट में कराई गई थी, जितने भी वर्क प्लेसेस हैं, कॉर्पोरेट्स हैं, कल्चर पे, जो कि सजाएं सुनाती रहती हैं वो आपको। Vishakha guidelines versus Union of India एक बहुत अच्छा, बहुत बड़ा केस है, बहुत पुराना केस है, महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए, महिलाओं के सेक्सुअल वायलेशन के लिए बहुत ही अच्छा केस है। तो अब हुआ क्या, ये सारी चीजें हो रही हैं। अब जो बेचारी छात्रा है वो किसी को इंटरव्यू नहीं दे रही है, कैसे कोई दे पाएगा? लेकिन बच्चों की डिमांड है। बच्चों की डिमांड नंबर वन क्या है, मैं आपको अभी बताता हूं। डिमांड नंबर वन है कि हर जगह सीसीटीवी इंस्टॉल्ड हो, हर जगह सीसीटीवी इंस्टॉल्ड हो ताकि हर एक की हरकत वॉच हो। साथ ही में उनका यह भी कहना था कि जब IIT Roorkee, IIT Delhi, IIT Kharagpur, IIT Madras, Chennai, Bombay में एक अलग से व्यवस्था बनाई गई है, सिक्योरिटी बीफ्ड अप है, तो फिर IIT BHU क्यों पीछे रह गया? साथ ही में स्ट्रीट लाइट्स और आइसोलेटेड स्पॉट पे होने चाहिए, जो ब्लैक स्पॉट है जहां पर दो लाइट के बीच में एक अंधेरा काला सा होता है, वहां कैमरा भी नहीं है तो कैसे कोई देख सके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। स्ट्रीट लाइट्स होनी चाहिए। साथ ही में पुलिस ने कहा है कि पिंक बूथ सेटअप किया जाएगा campus में, ताकि जो भी गुनहगार होगा उसको आइडेंटिफाई किया जाएगा और महिला पुलिसकर्मी उनके साथ वहां रहेंगी रहेंगी। और यह भी कहा जा रहा है कि single entry point exit point होना चाहिए। क्यों? क्योंकि फिलहाल जो है वो पूरा IIT BHU का जो campus है और उसमें लगभग चार, तीन चार एग्जिट पॉइंट है, एक ही एग्जिट पॉइंट एंट्री पॉइंट बनाया जाए ताकि निगरानी एकदम फोकस्ड और स्ट्रेटेजिक तरीके से हो, 24 घंटे सिक्योरिटी बीफ्ड अप हो, क्योंकि महिलाएं पढ़ रही हैं, छात्राएं पढ़ रही हैं, वो अपनी सिक्योरिटी पहले देखेंगी या फिर भारत के भविष्य के बारे में सोचेंगी वो। तो सिक्योरिटी का काम भारत सरकार का है, IIT BHU campus का है, और भारत सरकार और भारत को आगे बढ़ाने के लिए ये बच्चे नेतृत्व में बहुत सारी चीजें पढ़ रहे हैं वहां पे। जब स्टूडेंट से वहां पूछा गया कि इस घटना के बारे में आप बताइए, बच्चे डरे सहमे हैं, खासतौर के लड़कियां डरी सहमी हैं कि हमें हमारे परिवार, हमारे फैमिली से अब मतलब बहुत से, से रेस्ट्रिक्शंस आ रहे हैं कि तुम ये मत करो, तुम वो मत पहनो, तुम वहां मत जाओ, तुम बाहर मत निकलो। तो ये सारी चीजें लेकिन होनी नहीं चाहिए। ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी हमें लेनी होगी। एक इंडिविजुअल के पर्सपेक्टिव से भी हमें भी एक जागरूक नागरिक बनना पड़ेगा, एक अच्छा इंसान बनना पड़ेगा, और भारत सरकार भी अपना काम जरूर अच्छे तरीके से निभाएगी। I hope आपको चीजें थोड़ी सी समझ में आई होंगी। ये हैं कुछ धाराएं जो कि बात हो रही हैं, उस पर लागी जाएंगी, लेकिन अभी तक जो है अपराधी पकड़ा गया नहीं है। डिमांड तो यही है कि अपराधियों को पकड़वाएं फटाफट, लेकिन सेक्शन तीन सौ चौवन जो कि आउटरेजिंग वुमेन्स मॉडेस्टी, किसी भी महिला को अगर उसके आत्मसम्मान को ठेस पहुंचे या फिर आप उसके गरिमा को ठेस पहुंचाएं, उसके कैरेक्टर के ऊपर एक उंगली उठाएं, पब्लिक में उसको बदनाम करें और उसके शरीर के जो अंग हैं, जो ऑर्गन्स हैं, उसको लेके भद्दा मजाक करें और इस तरीके की हरकत करें, तो यहां पर आपको पांच साल या उससे ज्यादा की सजा हो सकती है। सेक्शन 504 आईपीसी का यह कहता है कि अगर आपको लगता है कि आपके इस काम करने से दंगा भड़क सकता है, पब्लिक पीस डिस्टर्ब हो सकती है, तो ये सेक्शन आप पर अप्लाई होगा, जो कि डिस एक तरीके से पब्लिक ऑर्डर को आप छेड़ रहे हैं कि आप चलते चलते किसी को मार दिए, किसी को पानी गिरा दिए, कुछ जला दिए, कुछ भी कर दिए, तो ये एक तरीके से पब्लिक पीस को डिस्टर्ब करना होगा। 504 की धारा हो सके तो दो साल या उससे ज्यादा भी सजा हो सकती है। आईटी एक्ट का तो आना वाजिब था क्योंकि फोन पे रिकॉर्ड किया गया है, क्या पता कल ब्लैकमेल करने के लिए उसको अपलोड कर दे या डेटा बेच दे। सो ये एक बड़ा रेलेवेंट है। साथ ही में भारत सर जो हमारी iit bhu है और सीपीडब्ल्यूडी, क्योंकि बीएचयू जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटी है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, उस पर राज्य सरकार का उतना हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए। ये एक सेंट्रल गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, तो यहां कुछ भी इंप्लीमेंट होगा तो वो डायरेक्ट केंद्र से बातें आएंगी। और ज्वाइंट कमेटी IIT BHU और सीपीडब्ल्यूडी के ऑफिशियल्स की सेटअप हुई है। जो वाराणसी के जोन के जो डिविजनल कमिश्नर हैं उनका ये कहना है कि हमने बच्चों को, बच्चों का आर्गुमेंट सुना, हमने उनको लिखा और हम ये सारी की सारी जो उनकी मांगे हैं, डिमांड है, वो सब कुछ हम भारत सरकार को रखेंगे और फिर उसके बाद हम अप्रूव अप्रूवल आएगा तो फिर फंड से आएगा, हम सारी चीजें मुहैया करा देंगे। सब कुछ ओके हो गया है। बच्चों की डिमांड वाजिब है। एक डिमांड थी जो बच्चों का ये कहना था कि जो पूरा आईआईटी campus है, ये पूरा बीएचयू campus है, इसमें से बीएचयू का एक अलग से दीवार लगा दी जाए। कुछ बच्चे इससे सहमत हैं, कुछ नहीं सहमत हैं। आप बताइए, क्या पूरे आईआईटी, पूरे बीएचयू campus के अंदर क्या आईआईटी की एक अलग से दीवार बनाई जाए? इसका कहने का यह मतलब है कि बीएचयू में, आईआईटी में सिर्फ आईआईटी वाले बच्चे नहीं जाते हैं, अन्य डिपार्टमेंट के बच्चे, अन्य कामों के लोग भी उधर से आते जाते रहते हैं। कोई गन पॉइंट पे उठा के दिखा देता है, कोई जोर जबरदस्ती करता है। दोस्तों 2017 में ना एक लड़के के साथ बलात्कार हुआ, लड़के के साथ, yes, a boy was raped, it he was raped basically. और कुछ लोगों ने कहा कि इसको तो आदत होगी basically. So I mean what a shame. 2017-18 में, 18-19 में एक लड़की के साथ कुछ ऐसा व्यवहार होता है कि उससे पूछा जाता है कि चुपचाप यहां रेप करवाओगी कि तुम हॉस्टल किस हिसाब से जाओगी। इस तरीके की बातें लोगों को डराती धमकाती हैं। 2017 ये जो रेप वाला जो मामला था वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुका था। यहाँ पर आंसू गोले और पानी के थ्रू लोगों को रोका गया था, लेकिन मामला काफ़ी बढ़ चुका था। खैर, मैं आपको ये सब इसलिए बता रहा हूं क्योंकि उत्तर प्रदेश के इतिहास में ये बीएचयू आईआईटी वाले जो सेक्शन है इसमें एक और अध्याय जुड़ गया था जो कि मैं आपको बता दिया हूं। बहरहाल सिविल सर्विसेज के एग्जाम में ये प्रीलिम्स का तड़का मैंने आपको लगा रखा है।
कौन सी इनमें से कंट्री है, कमेंट करके आप लोग बताइएगा, इनमें से कौन सी कंट्री है जो कि एथेनॉल प्रोडक्शन के साथ जो टेक्नोलॉजी है वो भारत के साथ साझा करने वाली है, ताकि भारत का शुगर रिलेटेड डिस्प्यूट जो चल रहा है between two countries World Trade Organization के साथ वो सही हो जाए। इनमें से चार में से कौन सी ऐसी कंट्री है मुझे बताइएगा, एथेनॉल प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी जो शेयर करेगी इंडिया के साथ। टेलीग्राम पे आपको आंसर मिल जाएगा, है ना। और ये हमारा प्रीलिम्स 2024 की बहुत बड़ी मुहिम है कि प्रीलिम्स जयते, अब जीतेंगे प्रीलिम्स। कल से शुरू होने वाला है, आप जरूर आइएगा। कमेंट सेक्शन में गूगल फॉर्म उसको फिल करिए, टेलीग्राम पे मुझे हाय बोलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। आई होप चीजें आपको थोड़ी समझ में आई होंगी। मिलते हैं, नमस्कार, जय हिंद।